तो आ जाओ बेटा, आज जो आपका exam हुआ है यानी कि 28 जनवरी वाला वही पेपर है, मैथ्स का पूरा हम लोग कंप्लीट सॉल्व करने वाले हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी करूंगा ताकि आप तक जल्दी से ये पूरा आंसर की पहुंच पाए, है ना। जल्दी जल्दी सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। Hindi इंग्लिश दोनों मीडियम है तो दोनों करेंगे हम लोग। देखिए Hindi इंग्लिश दोनों इसमें है तो दोनों बच्चे इसको देख सकते हैं पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन। देखिए चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का योग। मैं एक काम करूं बेटा, मैं ऐसा सोच रहा हूं कि वही बता दूं, क्या शुरू से आंसर की ही बता दूं? शुरू से एक काम करते हैं बेटा, आंसर की ही बता देते हैं, रुक जाओ, वो ज्यादा सही मेरे को लग रहा है। और Hindi इंग्लिश दोनों कराऊंगा, दोनों मीडियम जुड़े रहना, कोई दिक्कत नहीं है। जहां कंफ्यूजन होगा वहां तुम पूछ लेना, ठीक है। अच्छा ये जिस जिस बच्चे का पेपर है क्रिश, उसके कितने नंबर आ रहे हैं बेटा जरा मुझे बताना। चलो शुरू से ही मैं आंसर की आपको बता दे रहा हूं, स्टार्टिंग से सब कुछ। देखो ये आपका हो जाएगा इसका संश्लेषण, शुद्ध वर्तनी है, ऑप्शन नंबर ए। जल्दी जल्दी चलेंगे, ठीक है बेटा, जल्दी जल्दी चलते हुए चलेंगे, करते हुए चलेंगे। वाक्य को सुधारने के उद्देश्य से अधोरेखांकित शब्द के स्थान पर सही शब्द के दिए गए, सही शब्द को दिए गए विकल्पों से चुनिए। अनकी बस नहीं होता है, उनकी बस होगा, उनकी बस सही समय पर आ गई, तो पहला ऑप्शन हो गया इसमें। थर्ड वाला देखिए, श्याम के आगमन के पूर्व ही राम घर, राम घर छोड़ा, तो छोड़ा नहीं, चूंकि कार्य हो चुका है तो राम घर छोड़ चुका था, इसका ऑप्शन हो जाएगा तीसरा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन देखो बेटा, जल्दी जल्दी करते हुए चलेंगे, पूरी वीडियो आपको देखनी है ताकि आपको आंसर की एग्जैक्ट करेक्ट आंसर की मिल पाए, सही सटीक आंसर की आपको मिल पाए। ये फाइनल आंसर की है हमारी, जिसमें हम लोग करेक्ट हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आपको आंसर की दे रहे हैं। देखिए इसमें मुझे उनसे पूछने की जरूरत नहीं है, यहां पे क्वेश्चन टैग आएगा, तो क्या मुझे उनसे पूछने की जरूरत है या फिर जरूरत है क्या, ये फोर्थ ऑप्शन आएगा सही। यहां कॉमा लगेगा, फिर जरूरत है क्या, ये पूरा उठ के यहां आ जाएगा, ठीक है। फिफ्थ वाला देखिए, क्रिया के सही रूप से वाक्य पूरा कीजिए। ट्रेन अचानक से, अचानक हो गई ना कोई चीज, तो अचानक से रुक गई, ऑप्शन होगा दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, अकर्मक क्रिया वाले वाक्य को चुनिए। बच्चे पतंग उड़ाते हैं, चिड़िया उड़ती हैं, करीमा ने दौड़ लगाई, चिड़िया उड़ती हैं, इसमें कोई कर्म नहीं है बेटा। वैसे ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, वैसे ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था क्योंकि कर्म तो इसमें भी नहीं है, लेकिन इंग्लिश वाले English medium में उसने कह दिया है कि आ, करीम आ, करीम रैन अ रेस, तो वहां पे रेस ऑब्जेक्ट दे दिया है, इंग्लिश के हिसाब से सही मानेगा, है ना, वो आंसर की इंग्लिश के हिसाब से सही मानेंगे, तो इसीलिए चिड़िया उड़ती हैं, ये हमारा सही ऑप्शन होगा बी वाला। इसमें दोनों अकर्मक है, नियम से देखा जाए तो दोनों अकर्मक है, लेकिन आंसर हम इसको सही मानेंगे, ऑप्शन ऑप्शन बी दूसरा वाला। मुझे नहीं पता है कि, यहां छोटा लगेगा कि मतलब मुझे क्या नहीं पता है, मुझे नहीं पता है कि वह चला गया है अथवा नहीं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, ये की हो गया। अगला क्वेश्चन।
उचित उपपद की सहायता से वाक्य को पूरा कीजिए। राम वह छात्र है जिससे हम सभी 35 परसेंट से कम लाने की आशा करते हैं। मतलब ये पर्टिकुलर छात्र के बारे में बता रहा है ना कि कौन सा छात्र, राम ही वह छात्र है, यानी कि पर्टिकुलर छात्र के बारे में बात कर रहा है, तो राम ही वह छात्र है। ऑप्शन हो जाएगा ये वाला दूसरा आंसर सही आंसर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिए, उचित पूर्वसर्ग की सहायता से, देखो बेटा आंसर की हम बता रहे हैं, ये फाइनल आंसर की होगा हमारा, तो इसीलिए जल्दी जल्दी चलते हुए करते हुए चलेंगे और कमेंट में लिखते हुए चलना तुम्हारे कितने नंबर आ रहे हैं। अगर आपने पहले ही चेक कर लिया तो हमने सोल्यूशन कंप्लीट डाल दिया है, लेकिन ये आंसर की जल्दी जल्दी कर रहे हैं। ठीक है, फाइनल। उचित पूर्वसर्ग की सहायता से वाक्य पूर्ण कीजिए। वक्ता विषय से दूर जा रहा है, जैसे पत्ते पेड़ पेड़ से गिर रहे हैं, तो अलग हो रहा है, दूर जा रहा है, तो से लगेगा, से दूर जा रहा है। उचित शब्द की सहायता से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। अकबर की सेना ने चित्तौड़गढ़ के किले को, अब देखो जैसे कि जिता दिया, ये प्रेरणार्थक हो गया। मैंने श्याम से कार्य करवाया, मैंने श्याम से अपनी ड्राइंग बनवाई, तो प्रेरणार्थक मतलब हेल्प किया। तो यहां पे सेना ने हेल्प सिर्फ थोड़ी नहीं किया, उसने खुद ही पूरा कब्जा कर लिया, सेना ने ही जीत लिया, तो जीत जीत लिया था। आंसर होगा तीसरा ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट देखो, हवा से लड़ना। देखो हवा में कितना भी घूंसे वगैरह चलाते रहो कुछ मतलब है नहीं, तो बेकार का प्रयास करना यानी हवा में कार्य करना, हवा से लड़ना मतलब कुछ कुछ भी उसका result निकलने वाला नहीं है, तो बेकार में प्रयास करना ऑप्शन होगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया, ट्वेल्व आ जाओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रदत्त विकल्पों में से विपरीतार्थक शब्द चुनिए। धमकी, किसी को धौंस देना, किसी को डराना, धमकाना, है ना, इसका उल्टा क्या हो जाएगा? सुरक्षा। अभी देखो एग्जैक्ट तो नहीं है, लेकिन इंग्लिश वाले के हिसाब से, इंग्लिश में यहां पे लिखा हुआ है, English medium में थ्रेट लिखा हुआ है, और उसका अपोजिट जो है सिक्योरिटी, उसका अपोजिट है सिक्योरिटी, तो उस हिसाब से सुरक्षा, है ना। वैसे भी सबसे सटीक इसमें जो सबसे नियरेस्ट ऑप्शन है वो सुरक्षा ही है, तो ऑप्शन हमारा होगा तीसरा सही। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द चुनिए। जिजीविषा, अब इसको पढ़ते कैसे हैं? जिजीविषा मतलब जी बड़ी जी है ना, दूसरा वाला बड़ा होता है, जिजीविषा जीने की इच्छा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा, पहला सवाल, पहला ऑप्शन। अगला विकल्प देखिए, प्रदत्त शब्द का विपरीतार्थक शब्द चुनिए। अब यहां देखो बेटा, क्षमाशीलता मतलब किसी को क्षमा कर देना, है ना, किसी को माफ कर देना, माफ ना करना का उल्टा क्या हो जाएगा? प्रतिशोध यानी कि बदला लेना, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ वन। प्रदत्त विकल्पों में से उचित उपपद का चयन कीजिए। वह ईमानदार अधिकारी है, तो वह एक ईमानदार अधिकारी है, नहीं बोलते हैं किसी के बारे में गुण बता रहे हैं, किसी की विशेषता बता रहे हैं, तो वह एक ईमानदार अधिकारी है, ठीक है, तो वह एक यहां पे लगेगा बेटा, वह एक ईमानदार अधिकारी है, इंग्लिश में दिया हुआ था, he is an honest officer. पंद्रह हो गया। कमेंट में लिखते चलना अगर जिसको कहीं भी कोई डाउट आएगा, बेटा सब कराऊंगा, मैथ्स मैंने कहा था लेकिन सब अब करा दे रहा हूं, क्योंकि इसको जल्दी जल्दी इसीलिए करा रहा हूं ताकि पूरा हो जाए। आंसर की के तौर पे इसको आप देखो ना कि सोल्यूशन के तौर पे। सूर्य पश्चिम में डूबता है, सार्वभौमिक सत्य जो भी जो कि हमेशा होता है, आदिकाल से चला आ रहा है और निरंतर होगा भी, होता था, आगे भी होगा। उसको हम लोग वर्तमान काल में अगर इंग्लिश में देखा जाए तो प्रेजेंट इनडिफिनिट, ठीक है? सार्वभौमिक जो सत्य होते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ होते हैं, इनडिफिनिट में गिना जाता है। वैसे Hindi में तो इनडिफिनिट का कॉन्सेप्ट वैसा है नहीं, तो वर्तमान काल यहाँ पे होगा क्योंकि सूरज पश्चिम में डूबता है। इन उत्पादों की, इन उत्पादों की, इन उत्पादों की गुणवत्ता, इन उत्पादों की गुणवत्ता उत्तम है। अब गुणवत्ता सिर्फ एक विशेषता की बात कर रहा है, मतलब किसी एक प्रोडक्ट, किसी एक क्वालिटी की, तो गुणवत्ता उत्तम है, बिंदी नहीं लगेगा, ऑप्शन होगा ए इसका। इसके बारे में डिटेल मैंने समझाया हुआ है, यहां अभी समझाने का समय नहीं है तो समझाएंगे नहीं ज्यादा, बस आंसर देखते चलो। ऐसा माना जाता है कि पश्मीना शॉल छह स्वेटरों के बराबर, तो यहां से छह स्वेटर एक आंसर हमारा बनेगा, देख लेना मैं बताऊंगा। और कहां कहां से आंसर बनेगा, पैसेज है तो पैसेज को पढ़ नहीं रहा हूं, आंसर कौन कौन सा है मैं बता दे रहा हूं। सही कथन का चयन कीजिए। यहां पे गर्मियों में ये आंसर सही हो जाएगा, गर्मियों में बकरियों बकरियां अपने कुछ बाल लोम चर्म झाड़ देती हैं, तो यहां से आंसर इसका ये सही हो गया। और यहां देखो छह स्वेटरों के बराबर, मैंने अभी कहा बेटा कि आपका यहां से आंसर बनेगा ना, तो छह स्वेटरों के बराबर दूसरा ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहां से ठीक है, ऐसा माना जाता है कि छह स्वेटरों के बराबर ये हो गया। दो ही क्वेश्चन इस उसमें थे इस इस पेज पे। ये देखो लगभग 250 घंटों के बाद, अरे यार ये परमानेंट नहीं रहेगा क्या, लगभग 250 घंटों के बाद, यहां से ये आंसर सही होगा, 250 घंटों के बाद, वो मैं दिखा दे रहा हूं कहां पे है, एक बार आप देख लो। 250 घंटों के बाद एक शॉल तैयार होती है बन करके, देखो यहां ये है लगभग 250 घंटों के बाद, ठीक है। नेक्स्ट देखना बेटा, अगला देखो, बकरियों के शरीर पर गर्म बालों का एक लोम चर्म उग जाता है। तो गर्म बालों का, यहां पे बालों के बारे में कह रहा है ना, बालों कोई एक ऑब्जेक्ट हो गया, जैसे किसी व्यक्ति के नाम को, किसी स्थान को, या फिर किसी वस्तु को हम लोग क्या बोलते हैं, बोलो नाउन बोलते हैं। तो यहां पे ये नाउन हो जाएगा, संज्ञा सही शब्द हो जाएगा, सही इसका उत्तर हो जाएगा आपका संज्ञा। अगला देखो नेक्स्ट, मोटे का विपरीतार्थक, तो मोटा बेटा, मोटा का उल्टा हो गया पतला। अगला क्वेश्चन देखो, देखो Hindi करा रहा हूं, इसके बाद इंग्लिश करा दूंगा, या फिर इसके बाद मैथ्स करा दूंगा, लास्ट में इंग्लिश करा दूंगा, जैसा भी बोलोगे कमेंट में। दिए गए विकल्पों में से विशेषण पहचानिए। बेटा विशेषण, विशेषण ऊंचा, जैसे ये बिल्डिंग ऊंची है, ये बोर्ड बड़ा है, तो किसी चीज के बारे में कुछ क्वालिफिकेशन बता रहा है, तो विशेषण वो हो गया आपका कि ए ऑप्शन, पहला ऑप्शन करेक्ट हो गया। तुलना की उचित कोट की सहायता से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो मेरी जेब में यहां और अधिक धन है, दूसरा ऑप्शन सही होगा। इंग्लिश इसको बहुत अच्छे से मैंने समझाया है, एक बार फिर से सॉल्यूशन देख लेना। वास्तविक के विपरीतार्थक शब्द का चयन कीजिए। वास्तविक मतलब कोई चीज रियल है, साक्षात है, हमारे सामने है। विपरीत क्या हो जाएगा, उसका उल्टा, मतलब वो नहीं है, कल्पना में है, ख्यालों में है, ख्वाबों में है, तो काल्पनिक आंसर हो जाएगा अपना कौन सा, ये दूसरा आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलो तो यहाँ हमारी Hindi खत्म होती है, लैंग्वेज खत्म हो रही है, खत्म हो रहा है। उसके बाद हम लोग इंग्लिश करते हैं। लेकिन बेटा मैं बता आपको देना चाहता हूं ये कि जो बच्चे नेक्स्ट ईयर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमने नया बैच लॉन्च कर दिया है। नया बैच हमारा स्टार्ट हो चुका है, सैनिक अल्फा बैच। सैनिक अल्फा बैच ये हमारा स्टार्ट तो हो रहा है 10 फरवरी से, but if you are enrolling in the batch before fifth of February you are getting rupees 500 discount. तो 500 का डिस्काउंट पाने के लिए आप जो है 5 फरवरी से पहले पहले इसमें इनरोल कर सकते हैं। ये सैनिक अल्फा बैच है हमारा। और नवोदय की अगर तैयारी करें तो नवोदय अल्फा बैच <coughs> ये 5 फरवरी तक आप इस बैच में ऑफ ले सकते हैं, डिस्काउंट ले सकते हैं। अर्जुन बैच कंबाइंड बैच है हमारा, ये कूपन कोड है, न्यू 50 कूपन कोड का यूज करके आप हमसे आ, आ, मतलब आपको डिस्काउंट मिल सकता है 500 रुपीस का। ज़्यादा जानकारी के लिए this is the helpline number, इस पे कॉल या व्हाट्सअप जरूर से कर लें। हम इस चैनल पर सैनिक स्कूल और नवोदय नवोदय विद्यालय के लिए बच्चों को गाइड करते आए हैं, शुरू से गाइड करते रहे हैं, तो अब भी हमारा काम वही है। प्रॉपर हर एक चीज़ की इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है। जैसे अभी हम सबसे टॉप पे आप सर्च करेंगे तो सबसे टॉप पे हैं, उसी तरीके से हमेशा से रहे हैं और रहेंगे, चूंकि हम क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे इस चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी आपको गाइडेंस प्रोवाइड हो मतलब चाहिए सैनिक से रिलेटेड, नवोदय से रिलेटेड, वो सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। एक एक चीज, proper study material, everything will be provided to you in this channel. तो आपको सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। नेक्स्ट बैच के लिए आप इस पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। और सारी चीज़ें जो भी रिक्वायर्ड है वो सब कुछ आपको मिलेगा। जैसे वीडियो लेक्चर्स हम दे देते हैं, प्रैक्टिस शीट देते हैं, online test, Telegram group, mock test, model papers, weekly doubt session, previous year question PDF, ये सब कुछ आपको जो भी चीज रिक्वायर्ड है वो सब कुछ आपको मिलेगा इस बैच के अंदर। तो सकते हैं, हमारा नेक्स्ट बैच है ये। आइए बच्चों अब चलते हैं हम लोग English medium का कर लेते हैं एक बार। English medium में देखिए, English medium का क्वेश्चन देखिए, ये पहला, fill in the blank, fill in the blank with correct uh, uh, correct preposition. The speaker is, is going off the subject, से दूर जा रहा है, है ना, हट रहा है सब्जेक्ट। जैसे मैं किसी विषय पर बोल रहा हूं उससे अलग मैंने बोलना स्टार्ट कर दिया, अभी ऐड अभी करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि उसका मतलब क्या हुआ, मैं विषय से दूर जा रहा हूं, अलग जा रहा हूं, off. Akbar's army, Akbar's army seized the castle, the castle of Chittorgarh. Chittorgarh के किले को अकबर की आर्मी ने जीत लिया था या फिर कब्जा कर लिया था। सीज्ड होगा, पास्ट की बात है, अकबर इतिहास का है, तो इसीलिए हम लोग सीज लगाएंगे, तीसरा option. Choose the correct meaning of beat the air, to make the useless effort to be victorious. देखो यूजलेस एफर्ट मतलब बिना किसी उसके, बिना किसी फल के काम करना, बिना किसी निरर्थक कार्य करना एक तरीके से, कि कोई उसका अर्थ नहीं है, जबरदस्ती हवा में तीर मार रहे हैं, हवा में घूंसा फाइट चला रहे हैं, तो to make the useless effort आपका आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन।
चौथा देखिए, यहाँ से आ जाइए, यहाँ पे थ्रेट का अपोजिट क्या हो जाएगा? थ्रेट का मतलब किसी चीज को खतरा होना, डेंजर, तो थ्रेट का अपोजिट हो जाएगा सेफ्टी। नेक्स्ट देखिए, सैंक्शन का मतलब होता है कि किसी चीज को आवंटित करना, जैसे गवर्नमेंट ने अपने खजाने में से, अपने उसमें से, अकाउंट्स में से 200 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट सैंक्शन किया है ना, इस प्रोजेक्ट को 200 रुपए सैंक्शन किया, तो वो सैंक्शन का मतलब आवंटित करना पहला हो जाएगा। Choose the word opposite to the meaning in the word meaning to the given word. Forgiveness मतलब किसी को क्षमा कर देना, रिवेंज का मतलब उससे बदला लेना, चौथा ऑप्शन हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। He is an honest officer, चूंकि ऑनेस्ट नहीं पढ़ते हैं हम, ऑनेस्ट पढ़ते हैं, ओ साउंड आ रहा है ना, वॉवेल साउंड, सो इसीलिए हमारा यहां आंसर होगा he is an honest officer, दूसरा आंसर। ठीक है बेटा। नेक्स्ट देखिए, identify the tense of the following sentence, the sun sets in the west. अब ये यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो यूनिवर्सल ट्रूथ हमेशा जो होता है, यूनि, यूनिवर्सल ट्रूथ, अरे यार स्पेलिंग देखो, यूनिवर्सल जो भी ट्रूथ होता है, सार्वभौमिक सत्य, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रेजेंट, उसको इंडिफिनिट में वो आता है, क्योंकि sun sets in the west मतलब ये हैबिट के एक तरीके से बात है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो sun sets in the west present indefinite. Fill in the blank, the, यहां पे क्या लिखा हुआ है, द क्वालिटी, यहां पे पहली बात तो क्वालिटी आएगी, ऑफ दिस प्रोडक्ट इज आएगा, तो क्वालिटी के साथ इज आएगा, चूंकि क्वालिटी एक क्वालिटी की बात हो रही है तो इज आएगा, क्वालिटी इज गुड। देखो अगर यहां पे क्वालिटीज दिया हुआ है तो इसके साथ आर आना चाहिए था, जब आर रहता तब ये सही होता, क्योंकि क्वालिटी के साथ इज लगेगा और क्वालिटीज के साथ आर लगेगा, तो यही कॉम्बिनेशन फिट बैठता है, ऑप्शन ए सही होगा। ठीक है, अगला बेटा पैसेज है आपका, ये पश्मीना शॉल के बारे में पैसेज दिया हुआ है। देखो यहां से क्वेश्चन कहां से बनेगा मैं बता दे रहा हूं कि सिक्स स्वेटर के बराबर है, यहां से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद से फिर आपको क्वेश्चन यहां से देखने को मिल जाएगा कि यहाँ समर, कि the goat shed some of their hair fur in summer, यहां से याद रखना क्वेश्चन आपका बन जाएगा। एंड यहां से एक क्वेश्चन बन जाएगा 250 घंटे after almost 250 hours of weaving one plain pashmina shawl is made. तो imagine how long it would take to make a shawl with embroidery. अब देखो यहां से जैसे सिक्स स्वेटर्स मैंने दिखाया आपको, क्वेश्चन बनेगा, यहां आपका इसका आंसर हो जाएगा summer, the goat shed some of their hair in summer, the goat shed some of their hair in summer, यही आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा। ठीक है, अगला देखते हैं आप, आ, ये आ जाओ, after almost how many hours, तो 250 घंटों के बाद एक नॉर्मल पश्मीना शॉल को बनाया जाता है। ठीक है, आइए बेटा नेक्स्ट सवाल कीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसमें क्या है कि a coat of warm hair grows on the goat's body which protect it from extreme cold. तो एक्सट्रीम कोल्ड यानी कि यहां पे हेयर का पार्ट ऑफ स्पीच पूछ रहा है, तो हेयर का हो जाएगा नाउन। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन 14 क्या है, choose the opposite of thick. Thick का मतलब होता है मोटा, मोटा का उल्टा क्या हो जाएगा बेटा, पतला हो जाएगा, ऑप्शन होगा थ्री।
पंद्रहवा का देखिए कि यहाँ पे identify the adjective from the given options, adjective find करना है तो हाई ऊंचा ये एडजेक्टिव है, किसी चीज की विशेषता बता रहा है, क्वालिफाई कर रहा है तो एडजेक्टिव हो जाएगा। ये fill in the blank with correct degree of comparison, ये हो जाएगा मोर हो जाएगा, I have more money in my pocket, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका दूसरा option. Choose the word that is opposite of real, तो रियल का हो जाएगा इमेजिनरी, मतलब जो ख्यालों ख्वाबों में हो, जिसका हम सपना देख रहे हैं, जो साक्षात ना हो, जो सही में नहीं हो, इमेजिनरी। इसका करेक्ट स्पेलिंग यहां से हो जाएगा, चूज द करेक्ट स्पेलिंग, तो receive will be the correct spelling. Choose the correct option to improve the sentence. देखिए डिड देयर मतलब पोजीशन दर्शा रहा है, उनकी बस, तो डिड देयर बस, ये ऑप्शन हो जा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका, उनका बस क्या समय पे आया, तो T H E I R. Ram left the house before Shyam got there, तो राम लेफ्ट द हाउस मतलब कि इसमें लेफ्ट द हाउस दो काम हो रहे हैं ना, एक मिनट मैं इसको जूम कर लेता हूं बेटा, दो काम हो रहे हैं तो जो पहले काम होगा उसके साथ हैड लगता है अगर दोनों काम पास्ट में हुए हैं तो, तो इसका आंसर हो जाएगा Ram had left the house, तीसरा ऑप्शन। ठीक है, अगला सवाल देखिए, fill in the blank with suitable question tag. I need not ask him, I I needn't ask him, मतलब मुझे उससे पूछने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन टैग आपका नेगेटिव है तो आंसर आ, आ जाएगा आपका पॉजिटिव, यानी कि नीड आई, इसका सही आंसर होगा फोर्थ, नीड आई। अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 21 हो गया, 22 देखो बेटा कि the train the train dash suddenly, तो तुरंत रुक गई, द ट्रेन स्टॉप्ड सडनली मतलब तुरंत रुक गई, वो काम तुरंत हो चुका, सडनली का मतलब अचानक से हो गया। Choose the sentence having intransitive word, intransitive जिसमें कोई आपका ऑब्जेक्ट ना हो, तो बर्ड्स फ्लाई यही सही हो जाएगा, इसमें भी ऑब्जेक्ट है, इसमें भी ऑब्जेक्ट है, इसमें भी ऑब्जेक्ट है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर दूसरा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, fill in the blank with the suitable conjunction. I don't know whether, या मैं, मुझे नहीं पता कि वो चला गया है कि नहीं, तो I don't know whether he has gone और नॉट, ऑप्शन लगेगा, ऑप्शन यहां पे सही आंसर होगा आपका वन, पहला वाला। ठीक है, अगला सवाल देखिए बेटा, question number 25, complete the sentence with suitable article. Ram is dash student whom we expect to get less than 35 marks, मतलब राम वही स्टूडेंट है, डेफिनेट बात कर रहा है, पर्टिकुलर एक स्टूडेंट के बारे में बात कर रहा है, तो राम वही स्टूडेंट है जिससे हम ये उम्मीद करते हैं कि वो 35% से नंबर कम लेकर के आएगा, यानी कि द लगेगा, चूंकि डेफिनेट यहां पे है एक पर्टिकुलर स्टूडेंट के बारे में जिसके बारे में और भी नॉलेज है और भी जानकारी हमें है, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे द लगेगा, राम इज द स्टूडेंट. ठीक है, कौन स्टूडेंट, तो राम वो स्टूडेंट है जिसके बारे में हम ये कह रहे हैं कि वो पैंतीस परसेंट से पैंतीस प्रतिशत से कम नंबर लेकर के आएगा। ठीक है बेटा, अब ये हो गया हमारा। अब हम आते हैं मैथमेटिक्स सेक्शन पे। आइए Hindi इंग्लिश दोनों करते हुए चलेंगे बेटा। मैं यहाँ पे आंसर की आपको बता रहा हूँ, टोटल हंड्रेड, मतलब सारे क्वेश्चंस के आंसर की आपको यहाँ पे डिस्कस किए जाएंगे, तो जुड़े रहना पूरी पूरी वीडियो में, दो मिनट का समय देना।
हाँ जी बच्चों, तो आइए, तो Jaspal purchased an old car for rupees one lakh eighteen thousand. इसका आंसर देखना, इसमें बेटा क्या किया कि एक लाख अट्ठारह हजार में खरीदा, सात हजार और लगाया और इतने में बेच दिया। तो इसका सही आंसर होगा हमारा बारह प्रतिशत। इसका सही आंसर होगा बेटा बारह प्रतिशत। एंड अगर इसका देखा जाए द सप्लीमेंट्री, इसका आपका आ रहा था, मुझे देखना होगा बेटा एक बार, अ, लगा लें क्या जल्दी से। The supplementary angle of the complementary angle of one tenth, one tenth of right angle, तो नाइन आ गया, कॉम्प्लीमेंट्री इसका हो गया एटी वन और सप्लीमेंट्री हो जाएगा नाइनटी नाइन, इसका नाइनटी नाइन हो जाएगा बेटा, ऑप्शन ए। यहाँ देखो, यहाँ होगा, यहाँ आपका हो जाएगा एक्यूट एंगल और नहीं नहीं, the supplementary angle of three times half of a right angle, three times half of a right angle, तो पैंतालीस तिहाई एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस का आपका सप्लीमेंट्री हो जाएगा फिफ्टी फाइव, तो आपका, सॉरी एक सौ पैंतीस और चालीस पैंतालीस, तो half of a right angle और acute angle A and D, तो ए एंड डी यहां से ये ऑप्शन हो जाएगा। अगर इसका देखें तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा 82 डिग्री, इन दोनों को जोड़ोगे 180 में से घटाओगे तो ये 82 आ जाएगा और ये भी 82 वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखो बेटा, क्वेश्चन 29 हो गया 30, इसका आ जाएगा इसका आंसर 0.625। इसको आपको कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में, आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसका आंसर आ रहा था 77, एक से लेकर के 20 से पहले आपको सारे प्राइम नंबर्स जोड़ दे रहे हैं, बस इतना ही करना है। इसमें अगर देखा जाए तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा ए बी सी ओनली, ठीक है, ये वाला answer A B C only. Hindi वाला खोल लेते हैं बेटा, रुक जाओ जरा। इसमें वैसे दोनों में वही है, अच्छा हाँ दोनों तो वही है यार, मैं फालतू में ये खोल रहा हूँ, ठीक है कोई बात नहीं। तो इसमें अब अगले वाले, अच्छा एक मिनट, लेकिन अलग अलग वो है क्या, ओहो चलो कोई बात नहीं बेटा, हम एक काम करते हैं ना, इसमें करते हैं, इसमें थोड़ा ज्यादा क्लियर दिख रहा है इसलिए, ठीक है। फिर से देख लो एक बार सारी चीजें। देखो चार अंकों की छोटी छोटी बड़ी बड़ी संख्या तथा तीन अंक, छोट, चार अंकों की सबसे बड़ी सब बड़ी संख्या तथा तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का योग, इसमें आपका आंसर आ जाएगा one double zero double nine, ये वाला, ठीक है। अरे यार हो जाओ भाई। नेक्स्ट सवाल देखो बेटा, नेक्स्ट सवाल, ये इसका आंसर जस्ट एक मिनट बेटा, जस्ट एक मिनट का समय देना मुझे, एक मिनट रुकना।
देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा, मैं जल्दी जल्दी आपका टिक करते चल रहा हूँ बेटा, कोई परेशानी नहीं है। इसमें देखो आ, ये हो जाएगा फोर नाइन टू वाला, आ, यही सही हो गया। और नेक्स्ट अगर देखा जाए इसका देखो तो इस वाले का हो जाएगा आपका वन वन, ये सेकेंड वाला हो जाएगा सही, ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी जल्दी टिक ही करते चल रहा हूँ बेटा, है ना, मैं आपको आपको जल्दी जल्दी आंसर ही बताते चल रहा हूँ। इसका हो जाएगा आपका थर्टी फोर, सॉल्व हम, हम यहाँ करेंगे नहीं, आंसर की सिर्फ देखते हुए चल रहे हैं, थर्टी फोर। और इस वाले का हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का, एक मिनट, क्वेश्चन नंबर थर्टी का बेटा आपका हो जाएगा वो वन वन, ये वाला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। नेक्स्ट देखो अगला, इसका रेशियो हो जाएगा वन इस टू फोर, ठीक है। अगला देखो बेटा, सब हम इसे यहाँ पे टिक करते चल रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा C X C I X. Next देखो बेटा, रोमन अंकों के प्रयोग से इसमें क्या होगा कि ये वाला और ये वाला कट जाएगा फाइनली, है ना, यही बचेगा, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका ये, है ना। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, हरीश अपनी कार 45 वाला, ये 34, क्वेश्चन नंबर 34 आपका हो जाएगा, आ, ये 16 आंसर हो जाएगा, ठीक है। 40 मिनट में 24 किमी की दूरी तय करता है, इसका आंसर आया था 36 आंसर सही है, और इसका आंसर हो जाएगा आपका थर्ड आंसर, ठीक है, 36। बेटा आवाज आ रही है क्या बताना? हाँ चलिए नेक्स्ट देखो 37 का, इसका बेटा आंसर आपका था, इसका बी आंसर सही होगा 3 4 1 2, है ना, देख लेना ये अच्छे से मैंने कराया हुआ था तो इसको अच्छे से देख लेना तुम, 3 4 1 2, इसका आंसर हमारा बी सही हो जाएगा। अगला वाला देखो नेक्स्ट, इसका आंसर 4 सेंटीमीटर 8 का आधा हो जाएगा, चूंकि इसकी वैल्यू पूछ रहा है तो 4 सेंटीमीटर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो अगला, इसको मैं इधर कर ले रहा हूं भाई जबरदस्ती का, ठीक है। अगला देखो बेटा, इसमें क्वेश्चन नंबर 39 में देखो क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 39 का आपका हो जाएगा दूसरा आंसर फाइव बाई सिक्स, ये करेक्ट हो जाएगा। और अगर इसमें हम देखें फिर क्वेश्चन नंबर 40 का, तो इसमें क्वेश्चन नंबर 40 का भी बी ऑप्शन ये हो जाएगा करेक्ट, और इसमें आपका हो जाएगा सात बटे बारह, सात बटे बारह कहाँ गया ये ऑप्शन, तेरह बटे पाँच प्राप्त करने के लिए इसका आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। अगले सवाल पर चलते हैं। ये देखो जसपाल ने पुरानी कार, ये हमने अभी कर लिया था बेटा जस्ट थोड़ी देर पहले, तो 12% इसका आंसर आ रहा है। इसका आंसर आपका आ रहा था 99 डिग्री आ रहा था क्वेश्चन नंबर 44 का, ठीक। अगला क्वेश्चन चलते हैं, 99 डिग्री। नेक्स्ट देखो नेक्स्ट यहाँ पे इसमें ए और डी एक्यूट एंगल भी और डी आपका हो गया समकोण का आधा। तो ए और डी एक्यूट एंगल और समकोण का आधा half of a right angle ठीक है? देखो आंसर की बेटा मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि सॉल्यूशन बहुत डिटेल इस चैनल पे हमने कराया हुआ है। बहुत ज़्यादा डिटेल में अच्छे से कराया हुआ है तो यहाँ पे सिर्फ़ फटाक फटाक आंसर की फाइनल जो हमारा आंसर की है, वो हम आपको बताते चल रहे हैं, उसको देखना। इसमें जरा सा भी मिस्टेक नहीं है, ठीक है? यहाँ पे बयासी डिग्री ये हमने देखा अभी, यहाँ भी इसकी बयासी वैल्यू आ गई तो अपोजिट वर्टिकली अपोजिट एंगल 82 आ जाएगा। यहाँ पे देखो के का मान बेटा, यहाँ के का मान सात आ जाएगा। अगला क्वेश्चन इसका आंसर 51 किलोग्राम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट देखो, यहाँ पे केवल कथन दो सत्य है, बी ऑप्शन होगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, अगला देखो, इस क्वेश्चन में आपका आंसर आ जाएगा कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 50 ना, तो क्वेश्चन नंबर 50 का आ जाएगा 85, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 25 सवाल और बचे हैं, जल्दी जल्दी करते हैं बेटा। ये तो 0.625 ही हमने कर लिया था, ये 77 आएगा इसका आंसर। अगला देखो, इसका आंसर ए बी सी, ये तीसरा वाला आ जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये 30 बच्चों को पार्टी, इसका आंसर आ जाएगा 34। अगला वाला देखा जाए तो वो इसका आंसर आ जाएगा 1665, ये करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखो बेटा, इसका अगर देखें तो 6 किलोग्राम 300 ग्राम, इसका आंसर ये आ रहा था। अगला देखो, इसका आंसर छः छः छत्तीस छः का दो सौ सोलह आ रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये फाइनल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो देखो इसका आंसर कितना आ रहा था बेटा, ये 64 आ गया, 58 का देखते हैं एक मिनट, 58 का आपका आ जाएगा, 58 का 64, इसका पाँच सौ छिहत्तर आ रहा था, सॉल्व कर लेना एक बार, है ना। 16 वस्तुओं का, ये वस्तुओं वाला दो सौ पचासी आपका आ रहा था, 60 का 285। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल देखिए 61 का, इसमें फाइनल आंसर जैसा कि मैंने बताया बेटा ए ऑप्शन को मानेंगे, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट देखो, उस कोण का प्रकार बताएँ। अच्छा, इसमें हमारा क्या आ रहा था, उस कोण का प्रकार 62, क्वेश्चन नंबर 62 है हमारा बेटा, ये है समकोण, ऑप्शन नंबर ती, तीसरा, राइट एंगल ट्रायंगल। सॉल्व करने के बाद आपको पता लग जाएगा। इसमें है आपका विषमबाहु त्रिभुज और समकोण त्रिभुज, option B, scalene and right angle triangle. Question 64 में देख लो, 64 में इसका आंसर आ रहा था 31,000, ऑप्शन नंबर टू। और फिर इसमें अगर देखा जाए तो कितने साल में, पांच साल में ऑप्शन आंसर आ रहा था, ऑप्शन नंबर टू। दी हुई आकृति का परिमाप बताइए। तो देखिए ये चार दो छह दो आठ चार बारह, बारह आ रहा है और चार का गुणा कर दो, ये चार है ना अलग अलग, चार सिमिलर है तो बारह एक का निकाला, चार का गुणा कर दिया, बारह चौके अड़तालीस, फोर्टी एट हो जाएगा। यहां पे आपका आंसर आएगा पिंकी 80 मीटर, यहां पे पिंकी, श्रुति नहीं पिंकी, ध्यान रखना, पिंकी 80 मीटर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, यहां पे सही आंसर, यहां पे क्या करना था ना, इन सब का एचसीएफ ही निकालना था। जैसे सात मीटर 700 सेंटीमीटर हो गया, ये 750 सेंटीमीटर हो गया, ये नौ आ, कितना हो गया, नौ सौ पचास सेंटीमीटर, ये सब हमने सेंटीमीटर में बदल लिया। अब सेंटीमीटर में बदल करके एचसीएफ निकालोगे तो 50 आपका एचसीएफ आ जाएगा।
ठीक है, दो संख्याओं का एलसीएम एचसीएफ, इसमें वो वाला फॉर्मूला लगाना था ए इंटू बी बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ, तो ये वाला फॉर्मूला लगा लोगे, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा 50, 60 का आंसर आ जाएगा आपका 60, कौन सा है 69 का आंसर आ गया आपका बेटा 50। नेक्स्ट देखो अगला सवाल जो है ये 2875, इसका आंसर ये आ जाएगा। ये क्वेश्चन मैं दिखा दे रहा हूं, इंग्लिश में भी देखते चलना बेटा, इंग्लिश में भी है आपका यहाँ, ठीक है। अगला देखा जाए, किसी परीक्षा में दिव्या को कितने अंक मिले हैं, ये सिंपल परसेंटेज का क्वेश्चन था, बहुत आसान क्वेश्चन आए थे, इसका आंसर है 85, ऑप्शन आपका 4 हो गया करेक्ट। नेक्स्ट, यदि किसी संख्या का 46% है तो इसका आंसर आपका आया था 375, ये आंसर आ गया था 375 सही आंसर, और इसका आपका आंसर आ जाएगा सेंटीग्रेड में बदलना था, क्या बदलना ही था, 120 में 30 को जोड़ना, सॉरी 130 में से 34 को घटाना था, 45 को जोड़ लेना था, प्लस करना था, तो 131 आ जाएगा। एंड फाइनली एक कन्वर्जन का क्वेश्चन आ गया बेटा, फाइनली हमारा ये कन्वर्जन का क्वेश्चन आ गया था, जिसमें हमें क्या करना था, कन्वर्ट करना था सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना था क्या, हाँ, तो इसका हमारा आंसर आया था कौन सा बोलो, पहला option, option number A correct हो जाएगा, 134.3.6, ठीक है। तो बेटा I hope कि आप इस आंसर की से संतुष्ट हो गए, और होने भी चाहिए क्योंकि हमने इतनी मेहनत करके आपके लिए एक्यूरेट आंसर की, 100% सही आंसर की बनाई है। एंड होपफुली वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। आपके जो आने वाले आपके जूनियर्स हैं, अगले स्टूडेंट्स हैं, उनको जरूर से रिकमेंड करना द्रोण स्कूल के बारे में। नेक्स्ट बैच हमारा लॉन्च हो चुका है, अगला गौरव सर आप आपको बता देंगे, बाकी जो सेक्शंस बचे हैं वो गौरव सर आपको बता देंगे। जो भी पेरेंट्स या गार्जियन देख रहे हैं, एक बार मैं बता देना चाहता हूँ फिर से कि हमारा नया बैच स्टार्ट हो चुका है। ये हमारा है नवोदय अल्फा बैच और सैनिक अल्फा बैच। सैनिक अल्फा बैच हमारा सैनिक स्कूल के विद्यार्थियों के लिए है और नवोदय अल्फा बैच नवोदय विद्यार्थियों के, नवोदय वाले विद्यार्थियों के लिए है। कई दफा मैं आपको बता चुका हूं, जस्ट एक बार याद दिला दूं कि 5 फरवरी से पहले अगर आप इनरोल करते हैं तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट आप सभी को मिल जाएगा। तो 5 फरवरी के पहले जरूर से इनरोल करें इन हमारे बैचेस में। This is the Arjun जो हमारा बैच है वो कंबाइंड रिकॉर्डेड बैच है। ज्यादा जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, this is our helpline number, ठीक है। तो बैचेस में admission हो, स्टार्ट हो चुके हैं 5 फरवरी से, फरवरी कहना, फरवरी से पहले आपको इनरोल कर लेना है। खुशी कह रही है sir miss you, thank you बेटा, हाँ and will miss you too, ठीक है। बहुत अच्छे आप लोग स्टूडेंट रहे हो। चलिए अब गौरव सर आपको बता देंगे नेक्स्ट आंसर की, और ये हमने बहुत अच्छे से देखो बेटा डिस्कस किया हुआ है, तो आंसर की ही आपको सिर्फ बताया जा रहा है यहाँ पे। सो आप उसको देख लो और मिला करके कमेंट में लिख करके आप सभी को बताना है कि नंबर आपके कितने आ रहे हैं, है ना। चलिए बेटा एंजॉय द आंसर की नेक्स्ट।
चलो बच्चों, हमने मैथ्स तक यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। अब आगे आंसर की में बारी है जीआई की, यानी जनरल इंटेलिजेंस की, ठीक है। जल्दी जल्दी आंसर मिलाते चलेंगे, Hindi और English medium दोनों वाले बच्चे। देखिए यहाँ पे 76 नंबर का क्वेश्चन क्या है कि दीवार घड़ी का जो संबंध समय से है तो थर्मामीटर का, मतलब देखिए दीवार घड़ी का यूज समय देखने के लिए होता है, थर्मामीटर का यूज क्यों होगा? टेम्परेचर के लिए। कौन सा, ठीक है, टेम्परेचर के लिए। तो कौन सा आंसर अपना सही हो जाएगा? टेम्परेचर मापने के लिए तापमान अपना सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी नंबर सी का जो रिलेशन किससे है? थ्री से है, तो फिर बोला एल का रिलेशन, तो सी थर्ड नंबर पे आता है, ठीक है। प्लेस वैल्यू उसकी थ्री होती है, तो एल की प्लेस वैल्यू आपको बतानी है, तो इसमें क्या हो जाएगा, एल कौन सा नंबर पे आता है? ट्वेल्व नंबर, तो इसका आंसर हो जाएगा अपना फोर नंबर, है ना। ध्यान से देखते हुए चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसकी हम आंसर की मिलाते चल रहे हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखें, इसमें क्या आपका एनालॉजी का क्वेश्चन है, तो शेर अगर गुफा में रहता है, ठीक है, तो पूछा जा रहा है कि घोड़ा कहां रहेगा? लायन डेन में रहता है, हॉर्स कहां पर रहेगा? स्टेबल, यानी कि क्या बोला जाता है इसको, अस्तबल में, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही होगा। इस वाले क्वेश्चन में देखें, ये वाला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या करना है आपको, एनालॉजी का क्वेश्चन है। पहले सर्कल अंदर था, फिर देखिए ट्रायंगल बाहर, ट्रायंगल अंदर, सर्कल बाहर, इसके बाद इसमें स्क्वायर अंदर, और जो अपना बर्फी शेप में दिख रहा है वो बाहर था, तो बर्फी वाले शेप में और अंदर सीधी लाइन के साथ वो अंदर, और जो स्क्वायर बाहर हो जाएगा, तो कौन सा आंसर हो जाएगा अपना चौथा, ठीक है। इसमें नंबर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी देखते चलते हैं आंसर की, हम मिलाते चलिएगा कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर आपको बताना है, ठीक है। इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर आपका आंसर हो जाएगा किसका, एटी का। चलिए इसके बाद देखते हैं एटी वन देखते हैं, एटी वन में कौन सा आंसर आ रहा है। एटी वन जो क्वेश्चन है उसका आंसर कौन सा होगा, देखिए यहाँ पे हो जाएगा सेकंड वाला, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा 81 में। आप सभी को क्या करना है, सेट अलग अलग हो सकते हैं, तो क्वेश्चन मिलाना है और उसका आंसर कौन सा आ रहा है ये मिलाते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है। इसके बाद देखिए फिर एनालॉजी का क्वेश्चन आ गया, क्रिकेट का संबंध बैट से, तो हॉकी का संबंध किससे होगा, स्टिक से, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड आ गया। इसका देखिए आगे कौन सा क्वेश्चन, एटी थर्ड नंबर का, तो इसको सीक्वेंस से हमको जमाना है, ठीक है, सीक्वेंस से जमाना है। तो ये सब तो मैं आपको डिटेल सॉल्यूशन बता चुका हूं, यहाँ केवल आंसर की आपको बताई जा रही थी। कौन सा क्वेश्चन है ये, एटी थर्ड, तो एटी थर्ड में आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, ये सी वाला, ठीक है, सी मतलब थ्री ऑप्शन। चलिए आगे देखें, एटी फोर्थ नंबर का क्वेश्चन आ गया, इसको आपको डिक्शनरी के अनुसार जमाना है, ठीक है। तो एटी फोर्थ नंबर के क्वेश्चन में क्या आंसर आ जाएगा, इसमें भी आपका थर्ड वाला आ जाएगा, ठीक है, थर्ड वाला आपका आंसर हो जाएगा। इसका देखिए, इसका एटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए, इसमें कौन सा आंसर आ जाएगा आपका बताइए, एटी फिफ्थ नंबर का है ना, तो देखिए नंबर मिलाते चलना है, क्वेश्चन एक बार देख लीजिएगा, अगर आपका सेट समान है तो आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत नंबर है ना, बाकी आप इसको मिलाते हुए चलिए। एटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, एटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन का आंसर है सी, ठीक है। ये वाला बताया था ना, ये देखिए, हाँ तो क्या हो जाएगा थ्री वाला, यहाँ थ्री हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट देखिए हम 86 नंबर क्वेश्चन ये क्या है? एम्बेडेड फिगर का क्वेश्चन है तो इसमें अपना कौन सा सही हो जाएगा? ये वाला पार्ट सेकंड जो है आपका आंसर हो जाएगा। देखिए आगे फिर, आगे देखते हैं 87 नंबर का क्वेश्चन तो इस वाले में आंसर आपका क्या आ जाएगा? सेवन आ जाएगा। ठीक है, सेवन। चलिए आगे देखिए अब, आगे देखते हैं, जल्दी जल्दी आंसर किए। कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर आपको बताना। इसमें कौन सा हो जाएगा आपका? बी ऑप्शन सही। कौन सा है अपना? 88 में क्या हो जाएगा आपका? बी सही है, बी मतलब सेकंड ऑप्शन है ना। चलिए चलिए यहाँ पे देखिए, सबसे अलग पहचाना है तो यहाँ पे भोजनालय होटल सबसे अलग है। ठीक है, इसमें आपको बताना है सबसे अलग कौन सा है, तो इसमें सबसे अलग ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन, नाइनटी का क्या हो गया आपका ए। ठीक है, चलिए अब 91 पे आते हैं, 91 में सीरीज को आगे बढ़ाना है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? 17 आ जाएगा। ठीक है, 17 आ जाएगा। English medium वाले बच्चों के लिए भी देखें, सेम टू सेम क्वेश्चन है, बस अब मिलाते चलिए, है ना। चलिए तो 91 में हो जाएगा 17। इसके बाद आगे देखें 92 में जाए, 92 में जाना है तो 92 का क्या आंसर हो जाएगा? देखिए 92 का आ जाएगा अपना बी। ठीक है, 92 में आ जाएगा आपका बी, ऊपर से नीचे आपको जमाना है सीक्वेंस में। इसमें हो जाएगा आपका आंसर कौन सा? सी आ जाएगा। आपको क्या मिरर इमेज करना है। इसका देखिए 94 नंबर का क्वेश्चन है, इसमें कौन सा सही हो रहा था आप सभी का बताइए। 94 नंबर के क्वेश्चन में कौन सा सही है आपका? थर्ड वाला, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, मिलाते चलिए। इसमें देखिए 95 में कौन सा सही है? 95 में 8 सही है, 8 आ गया। 95 में कौन सा? सी। ठीक है, 95 में आपका तीसरा ऑप्शन सही है। अब देखिए 96 चलते हैं, 96, 96 में कौन सा सही है आपका? बी ऑप्शन सही है। ठीक है, बी ऑप्शन सही है। देखिए अब 94 देखें, 94 हो गया, 96 हो गया, 97 देखें, इसमें सबसे अलग कौन सा है आपका? ऋतु यानी सीजन की बात हो रही है। इसमें देखें, इसमें सबसे अलग कौन सा है तो 135। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें, इसमें कौन सा अलग है अपना ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, और आप सभी को जो ये दो क्वेश्चन में कंफ्यूजन था कि एक में स्क्वायर वाला, तो अगर वो होगा तो बाद में दोनों आंसर सही हो सकते हैं या फिर उसमें बोनस मार्क मिल सकते हैं। जो एकदम एक्यूरेट दिख रहा है उसको मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से आप सभी देखते चलिए, है ना। चलिए इसका हो गया वन। अब इसका लास्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें सबसे अलग कौन सा है अपना ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, जीआई कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं आंसर की हम किसकी, जीके की। दोनों मीडियम में आप क्वेश्चन देखते चलेंगे, Hindi और इंग्लिश दोनों में पढ़ते हुए चलेंगे। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पेट्रोल। ठीक है, पेट्रोल हो जाएगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन की यखनी क्या है? जम्मू कश्मीर जी ये क्या है? एक मांसाहारी व्यंजन, क्या है? नॉन वेजिटेरियन डिश है। इसका देखिए लार्वा आयु में टेडपोल किस पशु से संबंधित है? टेडपोल आपको मैंने बताया हुआ है ना, तो क्या है ये? मेढक आ जाएगा। आंसर क्या है? आंसर की देखिए मेढक इसका आंसर है। यहाँ पे देखिए कंफ्यूजन था तो इसका 20 मीटर आंसर आ जाएगा, 20 मीटर। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। पांडवों में सबसे बड़े भाई का नाम युधिष्ठिर, ऑप्शन नंबर थर्ड आ जाएगा। ठीक है, और देखें इसका देखिए बिहू नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो बिहू नृत्य का नृत्य का संबंध किससे है? असम से, असम। ठीक है, चलिए आगे देखें, ये वाला क्वेश्चन आ गया आपका कि नौसेना में एवर कमांडर, ये वाला जो आंसर है इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए डॉक्टर, है ना। चलिए अब देखते हैं आगे, बस आपको जल्दी जल्दी आंसर की देखनी है ताकि अच्छे से जल्दी से कंप्लीट कर सके और आंसर मिला के बता दीजिए। ठीक है, इसमें कितने गोल्ड मेडल? अट्ठाईस, ट्वेंटी एट आ जाएगा।
ठीक है, खतरे की चेतावनी के लिए लंगूर क्या करते हैं? आवाज़ निकालते हैं, ध्वनि, ठीक है, साउंड आ जाएगा इसमें। इसका देखिए, निम्नलिखित में से किस पशु में सूंघने की क्षमता सबसे अधिक होती है? तो किसमें होती है? चींटी, एंट, ठीक है, एंट आ जाएगा। वन वन ज़ीरो, यानी 110 नंबर का हो गया आंसर। अब 111 देखिए, the man eater of Malgudi, इसके लेखक कौन है? कि R K Narayan, option number third हो जाएगा। ठीक है, खूंटी क्या होती है? खूंटी होती है मवेशियों को बांधने के लिए लोहे का स्तंभ होता है, ठीक है, iron pole to tie cattle. इसका देखिए आगे, यदि आप सूर्य, क्या है, सूर्य के नीचे पानी से भरा गिलास रख दिए तो बताया था इवेपोरेशन, ठीक है, टू इवेपोरेट हो जाएगा, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, वाष्पन, ठीक है, इवेपोरेशन, इवेपोरेट। चलिए वाष्पीकृत। अब आगे देखें, मृदा का सबसे अच्छा मित्र कौन सा होता है? केचुआ, ठीक है, अर्थवर्म कहा जाता है। चलिए देखिए और आंसर की देखते हैं। 115 का आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, क्या आएगा? हाँ, ऊर्जा की बात हो रही है तो वसा और कार्बोहाइड्रेट, मतलब फैट एंड कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा। इसका देखिए, मैदानी क्षेत्रों में रहने वाले बच्चों के लिए क्या आएगा इसका आंसर? पहाड़ी रास्ते जो होते हैं पथरीली उबड़ उबड़ खाबड़ होते हैं ना, the path are rocky and uneven. Char Minar कहाँ है? चार मीनार है हैदराबाद में। आप सभी के सेट अलग अलग हो सकते हैं, बार बार बोल रहा हूं आपको क्वेश्चन और आंसर मिलाना है ना, किस ऑप्शन में आपने टिक किया। इसमें देखिए तीन सौ पैंसठ सही एक बटे चार दिन होगा, क्योंकि तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे लगाते हैं तो उसको तीन सौ पैंसठ सही एक बटे चार लिख सकते हैं ना। चलिए 119 नंबर 119, तापमान मापने के लिए किसका यूज करते हैं? थर्मोमीटर के यूज करते हैं। भारतीय ध्वज में कितने, जो अशोक के बीच में कितनी होती है तिलियां? 24 ना। चलिए आगे, रामायण के रचयिता वाल्मीकि जी। चलिए नेक्स्ट, उल्टी और दस्त की स्थिति में किसी व्यक्ति को क्या जाता है? नमक और चीनी का घोल दिया जाता है, सॉल्ट एंड शुगर। देखें और आगे, निम्नलिखित में से क्या खाद्य संरक्षक का है, क्या है संरक्षण का प्राकृतिक तरीका नहीं, तो क्या है खाद्य परीक्षण मिलाना बाय एडिंग प्रिजर्वेटिव्स क्या है, प्राकृतिक तरीका नहीं है, ठीक है ना। बीजों को कीटों से बचाने के लिए किसके नीम के पत्ते रखे जाते हैं। चलिए हो गया। लास्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या क्वेश्चन है, जब एक बार पानी यूज हो जाए तो उसका क्या कर सकते हैं हम, चेहरा और हाथ धोने के लिए, ठीक है, वॉशिंग हैंड्स एंड फेस धोने के लिए यूज नहीं कर सकते। ठीक है, आंसर की हमने जल्दी से कंप्लीट कर लिया आपको, लैंग्वेज, मैथ्स, ठीक है, इसके बाद फिर जीके जीआई सब कुछ बता दिया गया। आप जल्दी से एक बार आंसर मिला लीजिएगा और कितने क्वेश्चन आप सभी के सही हो रहे हैं आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, ठीक है ना। चलिए कमेंट बॉक्स में आप सभी को लिखकर बताना है। साथ में आपको मैं बता दूं कि जो बच्चे नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, जो बच्चे नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं आपके पहचान में होंगे तो उनको बता दें कि हमारा नया बैच लॉन्च हो चुका है, जिसमें बहुत ही अच्छे ढंग से आपको नवोदय विद्यालय की तैयारी कराई जाएगी या सैनिक स्कूल जिसकी भी तैयारी करें नेक्स्ट ईयर यानी 2025 के लिए। नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए Navodaya alpha batch five, Sainik school के नेक्स्ट ईयर की तैयारी के लिए सैनिक अल्फा बैच फोर, ठीक है। इसमें ऑफर है आपको पाँच फरवरी तक, ऑफर का लास्ट डेट है आप अभी के लिए पाँच फरवरी, पाँच फरवरी तक आप इनरोल कर लेते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का विशेष डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही ये कंबाइंड बैच है नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल की तैयारी के लिए, रिकॉर्डेड बैच रहेगा ये, बाकी दोनों शेड्यूल बैच है, रिकॉर्डेड है। इसमें भी आपके लिए पाँच फरवरी तक ऑफर है, पाँच फरवरी से पहले पहले आप इनरोल कर लेते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का विशेष डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके लिए प्ले स्टोर पर जाकर द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए, वहाँ कोर्स दिख जाएगा। जो भी कोर्स पे क्लिक करेंगे न्यू 500 का कूपन कोड दिखेगा, बॉक्स बना, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये ऑफ हो जाएगा। वही चीज आपको पाँच फरवरी के बाद पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा मिलेगी। हम पिछले पाँच से छह साल से लगातार तैयारी करवा रहे हैं बच्चों को, बच्चों का result बहुत अच्छे से आ रहा है। तो जो भी तैयारी करना चाहते हैं बिल्कुल जुड़ के अच्छे से तैयारी करें और नए फीचर्स के साथ हम बहुत अच्छे से आप सॉल्व कराएंगे। नवोदय अल्फा और सैनिक अल्फा में आपके लिए डाउट, मतलब वीकली डाउट जो सॉल्व करवाएंगे आपको, वीकली डाउट सॉल्व के लिए फीचर है आपका, मतलब नए नए फीचर्स के साथ और पिछले साल से एक्स्ट्रा फीचर के साथ हम आपके लिए बैचेस लेकर आए हैं, बहुत अच्छे ढंग से आपको तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर, ठीक है, six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। नए बैच से रिलेटेड या कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे हेल्प नंबर पे सकते हैं, ठीक है। साथ में जिन बच्चों ने अभी तक द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर ले, क्योंकि इन्फॉर्मेशन, कट ऑफ से रिलेटेड वीडियो, result से रिलेटेड वीडियो, एनालिसिस सब कुछ आपको यहाँ मिल जाएगा, ठीक है, सबसे पहले मिल जाएगा। तो आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना आपके कितने नंबर आ रहे हैं, ठीक है, किस सेक्शन में आपके कितने नंबर आ रहे हैं, साथ में पूरे टोटल ओवरऑल कितने नंबर आ रहे हैं। आप सभी से हम जुड़े रहेंगे लगातार, आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।